नमस्कार दोस्तों, Sanskar Classes में आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए आपकी आने वाली एग्जाम BSTC 2023 के लिए बड़े ही 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। लक्ष्य से संबंधित ये सारे क्वेश्चन रहने वाले हैं जो कि हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपके एग्जाम में सीधे सट देखने को मिलेंगे। तो ज़्यादा टाइम नहीं लेना है, सीधे सीधे क्वेश्चनों को पढ़ेंगे और आप लोगों को भी कमेंट करके बताते रहना है, ठीक है। और लास्ट में ये भी बताना है कि आप लोगों ने 50 क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। तो चलते हैं अपने प्रथम क्वेश्चन की तरफ। बीकानेर के किस शासक ने सुमेलगिरी के युद्ध में शेरशाह की सहायता की थी? सुमेलगिरी के युद्ध में शेरशाह की जो सहायता की थी राव कल्याणमल ने की थी। Option number A right answer होगा। सर थॉमस रो ने अपना परिचय मुगल सम्राट जहांगीर को किस स्थान पर दिया था? मुगल सम्राट जहांगीर को किस स्थान पर दिया था थॉमस रो ने? मैगजीन का दुर्ग जो आप लोगों का अजमेर के अंदर पड़ता है। अजमेर की स्थापना आपकी तेरह सौ ग्यारह सौ तेरह ईस्वी के अंदर होती है। अजय राज के जरिए इसकी स्थापना कराई गई थी। राजस्थान में ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि करने वाली अंतिम रियासत कौन थी? ईस्ट इंडिया संधि के साथ जो अंतिम रियासत थी वो सिरोही रियासत थी। याद कर लेना, ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि करने वाली है जो। किस शासक को मेवाड़ की बौद्धिक एवं कलात्मक उन्नति का श्रेय दिया जाता है? बौद्धिक एवं कलात्मक श्रेणी का श्रेय दिया जाता है वो महाराणा कुंभा को दिया जाता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही कर लेना है। मारवाड़ के किस राठौड़ शासक ने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? देखिए, मारवाड़ का जो शासक था जिन्होंने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी उनका नाम था राव चंद्रसेन। इसे मारवाड़ का भूला हुआ प्रताप भी बोला जाता है। अगला देखिए, राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को पराजित किया था? बिल्कुल, राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को पराजित किया था? व्याना का जो युद्ध हुआ था उसके अंदर बाबर की सेना को पराजित किया गया था। किस राजपूत मनसबदार को अकबर ने फरजंद की उपाधि दी थी? वह मनसबदार कौन था जिनको फरजंद की उपाधि दी गई थी? सबको पता है मान सिंह। ये वही मान सिंह था जो हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था सन पंद्रह सौ छिहत्तर के अंदर। तब इन्होंने अकबर की शाही सेना का नेतृत्व किया था। बिजौलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे? बिजौलिया जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे। कौन सी जाति के थे? देखिए, ये थे आपके धाकड़ जाति के। कौन सी जाति के थे? धाकड़ जाति के थे। हल्दी घाटी के युद्ध को विद्वानों ने खमनोर का युद्ध कहा था। हल्दी घाटी के युद्ध को विद्वानों ने क्या कहा था? खमनोर का युद्ध कहा था। बिल्कुल अबुल फजल आप लोगों का बिल्कुल सही होगा। अबुल फजल बिल्कुल सही कर लेना है आप लोगों का अबुल फजल। देखिए, गणेश्वर सभ्यता का संबंध किस नदी से है? गणेश्वर सभ्यता का संबंध बताना है तो देखिए वो होगा आपकी कांतली नदी से। बिल्कुल सही कर लेना आपका option number B right answer होगा।
देखिए, किस प्राचीन सभ्यता को ताम्रवती नाम से भी जाना जाता है? वह कौन सी सभ्यता है जिसे ताम्रवती के नाम से जाना जाता है? आप घबराइएगा नहीं, ये सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए लक्ष्य से संबंधित लिए गए हैं। एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा एग्जाम के अंदर, ध्यानपूर्वक देखना। और डेली की डेली क्लास कितने बजे होती है अपनी? सात बजे क्लास होती है, सात पीएम पर, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, याद रखना। अगर ये आप लोगों ने डेली के डेली पचास क्वेश्चन यूज कर लिए, आपका सिलेक्शन होने से कोई रोक नहीं सकेगा। तो ध्यानपूर्वक देखिएगा। और हाँ, अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप में अगर आप लोग अभी तक जुड़े नहीं हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है छियानवे अस्सी छियानवे अस्सी, एक मिनट दोबारा लिख देता हूँ। देखिए छियानवे, एक मिनट रुक जाओ, देखिए छियानवे अस्सी इक्यासी सत्तानवे अट्ठानवे, इस नंबर पर बीएसटीसी स्टूडेंट लिखकर भेज देना है। आंसर देख लेना, इसका आहड़ बिल्कुल सही होगा। केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में विलय कब हुआ था? अजमेर मेरवाड़ा का जरा राजस्थान में विलय हुआ था, यह हुआ था आपका 1956 के अंदर। कब हुआ था? 1956 के अंदर। Option number D right answer होगा। दिसंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग पर वर्धमान विद्यालय के विद्यार्थी ने बम फेंका था, उसका नाम क्या था? देखिए उसका केसरी सिंह थे। ऑप्शन नंबर सी कर लेना है, केसरी सिंह जो। चलिए, कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा ने किस शिल्पी के निर्देश में पूर्ण करवा था? निर्देश में जो पूर्ण करवा था उस शिल्पी का नाम था मंडन। मंडन था उस शिल्पी का नाम। ऑप्शन नंबर बी कर लेना। देखिए आबू के प्रसिद्ध मंदिर लून, याद कर लेना आपका, लून शाही एवं बिमल शाही हैं। लून शाही और बिमल शाही हैं, वो आपके जैन मंदिर होंगे। बिल्कुल सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। सन्यासियों के सुल्तान के नाम से किसे जाना जाता है? बताओ जल्दी जल्दी। सन्यासियों के सुल्तान के नाम से जाना जाता है Hamiuddin Nagauri. Option number D आप लोगों का राइट कर लेना है, हमीउद्दीन नागौरी। राजस्थान के वह लोक देवता जिन्होंने महमूद गजनवी से युद्ध किया था, उस लोक देवता के बारे में बताना जिन्होंने महमूद गजनवी से युद्ध किया था। गोगा जी बिल्कुल आप लोगों का सही होगा, ऑप्शन नंबर ए। देखिए चोर नेत चार, चार वेत जो कि राजस्थान की प्रचलित लोक गायन शैली है, कहाँ की प्रसिद्ध है? देखिए ये जो प्रसिद्ध होगी ना, ये टोंक की प्रसिद्ध होगी। कहाँ की प्रसिद्ध होगी? टोंक की। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही कर लेना है। घेंगा गणगौर प्रसिद्ध है, बताइएगा घेंगा गणगौर कहाँ की प्रसिद्ध होगी? तो देखिए उदयपुर की आप लोगों की घेंगा गणगौर प्रसिद्ध होगी, ऑप्शन नंबर सी। इसे झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है। हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था इसी के कारण हुआ था, उदयपुर को झड़पने के कारण है जो। अच्छा ये तो सभी को पता होगा कि बिनौटा है, तो बताओ बिनौटा क्या होने वाला है? देखिए दूल्हा दुल्हन की जो विवाह की जूतियां होती है ना, आप लोगों ने कभी पहनी हो? बिल्कुल, दूल्हा दूल्हा और दुल्हन के विवाह की जूतियों को बिनौटा कहा जाता है।
राजस्थान में मिट्टी की मूर्तियां बनाने की हस्तकला का मुख्य केंद्र है। मिट्टी की मूर्तियां बनाने का हस्तकला का जो मुख्य केंद्र है ये होगा आपका मुलेला राजसमंद के अंदर। मुलेला कहां पर पड़ता है? राजसमंद के अंदर पड़ता है मुलेला। जो महाराणा कुंभा द्वारा रचित चार नाटकों में कीर्ति स्तंभ के अनुसार किस भाषा का प्रयोग किया गया है? कीर्ति स्तंभ के अनुसार किस भाषा का प्रयोग किया गया है? देखिए वो जो मेवाड़ी है ना, मेवाड़ी, वो कहावत है ना कि मायड थारो वो पूट कठे है, बिल्कुल जो एक लिंग दीवान कठे, महाराणा प्रताप। देखिए खुमान रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की बताइएगा। खुमान रासो नामक ग्रंथ की दलपत सिंह ने, ऑप्शन नंबर सी कर लेना आपका, दलपत सिंह ने। वह नृत्य जो बिना किसी वाद्य यंत्र के गरासिया जाति द्वारा सिरोही एवं आजू क्षेत्र में देखिए धीमी गति से किया जाता है, कौन सा होगा? ये हो जाएगा आपका बालरा। कौन सा हो जाएगा? बालरा, बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर डी। देखिए कमल से भरे सरोवर किस चित्रकला शैली की विषय है? कमल से भरे सरोवर के बारे में बताना है आप लोगों को, सबको पता होना चाहिए किशनगढ़ शैली। और बनी ठनी जो शैली भी है वो भी आप लोगों की किशनगढ़ शैली की ही होगी। समझ में आया? बिल्कुल जी। राजस्थान का वह जिला जिसकी अन्य राज्यों से सर्वाधिक लंबी सीमा स्पर्श करती है, अन्य राज्यों से क्या करती है? राजस्थान का वह जिला जिसकी आ, जिसकी यानी कि अन्य राज्यों से सर्वाधिक लंबी जो स्पर्श करती है वो कौन सी होगी? झालावाड़ की। किसकी होगी? झालावाड़ की है जो है ना। अच्छा, जो राजस्थान के अंदर जो कर्क रेखा गुजरती है कौन कौन से जिलों से होकर निकल, निकलती है उसके बारे में भी आपको बताना है। राजस्थान की पहली बाघ परियोजना है, कमेंट भी आप लोग करते रहिएगा और घबराएगा नहीं, आपके एग्जाम की दृष्टि से ये सारे के सारे क्वेश्चन बनाए हैं तो सबको देखिएगा। राजस्थान की पहली बाघ परियोजना कौन सी है? तो पहली बाघ परियोजना का नाम होगा रणथंभौर। ये कहां पर है? सवाई माधोपुर के अंदर होगा, ऑप्शन नंबर सी। राजस्थान की वह झील जो ड्यूक ऑफ कनॉट के संबंधित है, राजस्थान की वह झील जो ड्यूक ऑफ कनौट से संबंधित होगी, आंसर क्या होगा आपका? फतेह सागर। फतेह सागर आप लोगों का बिल्कुल से कर लेना है, फतेह सागर। कौन सी झील होगी? फतेह सागर। सांवर झील के बारे में अगर आपको पूछ लिया जाए एग्जाम में तो ये आपकी जयपुर के अंदर पड़ेगी, जयपुर के अंदर है जो, ठीक है। देखिए कायलाना कहां पर है? कायलाना आपकी जोधपुर के अंदर पड़ेगी, ठीक है। लेकिन लाल सागर कहां पर है? कमेंट कीजिएगा। खारी नदी बनास में देवली टोंक के निकट मिल जाती है, इस नदी का उद्गम स्रोत कौन सा है बताइएगा। खारी नदी बनास में जो देवली टोंक के निकट जो मिल जाती है ना, इस नदी का उद्गम स्रोत बताना है, मतलब कहां से निकलती है। बिजराल की जो गांव पहाड़ियां ना, देव देवगढ़ राजसमंद से, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को लगा लेना है।
राजस्थान में हल्दी का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? हल्दी का जो सबसे ज्यादा उत्पादन होता है वो होता है आपका झाड़ोल उदयपुर के अंदर। कहां पर होता है? झाड़ोल उदयपुर के अंदर होता है। निम्नलिखित में से मत्स्य संघ की राजधानी कौन सी थी? बताइएगा मत्स्य संघ की जो राजधानी थी वह कौन सी थी? बिल्कुल देखिए अलवर होगा, अलवर आपका मत्स्य संघ की राजधानी है। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को कर लेना है और घबराएगा नहीं, हर क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखना है। अरावली पर्वत श्रृंखला संरचनात्मक दृष्टि से किस क्रम से संबंधित है? संरचनात्मक दृष्टि से देखिए धारवाड़ क्रम होगा, कौन सा आप लोगों के हिसाब से हो जाएगा? देखिए इसका होगा दिल्ली क्रम। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा आपका दिल्ली क्रम। राजस्थान को कितने देखिए कृषि जलवायु प्रदेशों में देखिए वर्गीकृत किया गया है। कृषि जलवायु प्रदेशों में क्या किया गया? वर्गीकृत किया गया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। देखिए नंबर नाइन आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका नंबर नाइन है जो। राजस्थान राज्य में मिट्टी से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? अरे जो मिट्टियों से संबंधित कथन असत्य है उसके बारे में आप लोगों को बताना है। राजस्थान में लाल लाल मिट्टी का निर्माण देखिए फास्फोर्ट मुक्त चट्टानों से सनन से हुआ है। ये बिल्कुल आप लोग जो बताना चाहते हैं वही होगा, ठीक है। चलिए राजस्थान के किस भाग में देखिए ऊंचाई के साथ वनस्पति के स्वरूप में ऊंचाई कटिबंधीय पाई जाती है? बताओ जल्दी, कमेंट करते रहो, आप लोगों के कमेंट नहीं दिख रहे हैं। बातों से ज्यादा रातों से लड़ना बहुत जरूरी है। राजस्थान के किस भाग में ऊंचाई के साथ वनस्पति के स्वरूप में ऊंचाई कटिबंधीय पाई जाती है? देखिए यह हो जाएगा आपका दक्षिणी क्षेत्र, ऑप्शन नंबर सी। मत्स्य संघ के सम्मिलित रियासतें थी। मत्स्य संघ में जो सम्मिलित रियासतें थी उनके बारे में आपको बताना है, कौन कौन सी रियासतें थी। एक तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली। अलवर होगी, एक भरतपुर होगी, धौलपुर होगी और करौली, ये मत्स्य संघ के अंदर थी। निम्नलिखित में से किस देखिए महाकल्प से अरावली पर्वत प्रणाली संबंधित है? ये हो जाएगा आपका Pre Cambrian is the right answer होगा, ऑप्शन नंबर सी। राजस्थान के किस भाग में अधिशेष जल की सर्वाधिक मात्रा विद्यमान रहती है? देखिए अधिशेष जल की जो सर्वाधिक मात्रा विद्यमान रहती है ना, दक्षिण होगा, पूर्वी होगा, उत्तरी होगा या फिर पश्चिमी होगा। तो देखिए दक्षिणी आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा आपका दक्षिणी, राइट आंसर होगा आप लोगों का दक्षिणी है जो। राजस्थान में सबसे अधिक क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार है? सबसे अधिक क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार होगा? लाल दोमट होगा, काली दोमट होगा, भूरी बालू होगा, यह हो जाएगा आपका देखिए भूरी दोमट होगा। चलिए आंसर देख लेना है, इसका होगा आपका लाल दोमट, बिल्कुल सही हो जाएगा आपका लाल दोमट, ऑप्शन नंबर ए।
निम्नलिखित प्रकार की वनस्पतियों में से कौन सी राजस्थान में देखिए प्राय नहीं है? बताइएगा। राजस्थान के अंदर उष्ण कटिबंधीय तर यानी कि जो क्या होगा आपका पतझड़ी, ऑप्शन नंबर डी। अगला देख लो, अगर आप लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाड लो लाइक कर दो प्यारे बच्चों, क्योंकि हम आप लोगों के लिए जानदार जानदार सेशन लेते हैं, तो आप लोग जल्दी से जल्दी कर दीजिएगा। देखिए राजस्थान के निम्न शहरों में से केंद्रीय भेड़ तथा देखिए ऊन अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है? केंद्रीय भेड़ ऊन अनुसंधान जो संस्थान है ये कहां पर होगा? देखिए ये हो जाएगा आपका अंबिका नगर, ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी बिल्कुल सही होगा, अंबिका नगर। देखिए दिल्ली, देखिए महा महासमूह में जो शैल समूह सम्मिलित नहीं है वह कौन से हैं? दिल्ली के बारे में पूछा है, इसका आंसर होगा आपका उदयपुर समूह, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा आपका उदयपुर समूह बिल्कुल सही होगा। अगला देखिए, राजस्थान को दो भागों में बांटने वाली समवर्ष रेखा है। राजस्थान को दो भागों में बांटने वाली समवर्ष रेखा है, बताइएगा इसके बारे में। तो देखो इसका आंसर क्या होगा? इसका होगा 50 सेमी। कितना हो जाएगा आपका? 50 सेमी, बिल्कुल सही होगा आप लोगों का सी। अगला देखो, राजस्थान राज्य में लाल दोमट मिट्टी जिन जिलों में पाई जाती है, लाल जो दोमट मिट्टी है ना किन जिलों में पाई जाती है? आंसर देख लेना है, इसका होगा आपका उदयपुर और डूंगरपुर। क्या होगा लाडलो? उदयपुर और डूंगरपुर, बिल्कुल सही हो जाएगा आपका उदयपुर और डूंगरपुर जो। अगला देखिएगा, माउंट आबू पर्वत क्षेत्र में वनस्पति का निम्नलिखित में से कौन सा प्रकार पाया जाता है? इनमें से प्रकार के बारे में बताना कौन सा प्रकार पाया जाता है। देखिए उपोष्ण कटिबंधीय, याद कर लेना आपका। देखिए सदा हरित वनस्पति, उपोष्ण कटिबंधीय सदा हरित वनस्पति है जो। अरावली श्रेणी की दूसरी अधिकतम ऊंचाई की चोटी कौन सी है? बताइएगा। अरावली श्रेणी की जो दूसरी अधिक ऊंचाई की जो चोटी है ना उसके बारे में बताओ। आंसर क्या होगा आपका? शेर, बिल्कुल सही कर लेना शेर, एकदम राइट आंसर होगा शेर, जिसकी लंबाई कितनी होगी आपकी? पंद्रह सौ सत्तानवे की होगी। कितने मीटर की? पंद्रह सौ सत्तानवे की होगी। गुरु शिखर की कितनी है? सत्रह सौ बाईस मीटर की है, याद रख लेना है बिल्कुल। राजस्थान में विंध्य महासमूह के शैल मुख्य पाए जाते हैं। विंध्य महासमूह के शैल जो मुख्य पाए जाते हैं इनके बारे में देखना है। पूर्वी राजस्थान में कहां पर पाए जाते हैं? पूर्वी राजस्थान के अंदर। देखिए जिस जिले की वार्षिक वर्षा में विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक है, विषमता का प्रतिशत जो आंसर आप लोगों को देख लेना है, इसका जैसलमेर बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका, जैसलमेर बिल्कुल सही कर लेना है, जैसलमेर है जो।
देखिए राजस्थान राज्य के दक्षिणी जिलों में पाई जाने वाली मुख्य मिट्टी कौन सी है? मुख्य मिट्टी के बारे में बताना है, मुख्य मिट्टी कौन सी होगी। देखिए इसके बारे में देख लेना है। लाल दोमट आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका, लाल दोमट कौन सी हो जाएगी? लाल दोमट is the right answer, option number A जो। देखिए खेजड़ी और बबूल प्रकार की वनस्पति की प्रधानता राजस्थान के किस क्षेत्र में अधिक है? कमेंट करो जल्दी जल्दी। खेजड़ी और बबूल प्रकार की वनस्पति की प्रधानता राजस्थान के किस क्षेत्र में अधिक है? इसका हो जाएगा आपका देखिए लूनी जवाई क्षेत्र। कौन सी होगी? लूनी जवाई क्षेत्र आप लोगों का बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, देखिए संलग्न राज्यों का देखिए जिला जो कि प्रत्यक्ष राजस्थान को छूता नहीं है कौन सा है? जल्दी बताइएगा, प्रत्यक्ष राजस्थान को जो छूता नहीं है ना वह कौन सा होगा? इसका आंसर आप लोगों को लगा लेना है। देखिए भुज, भुज बिल्कुल सही हो जाएगा आपका, भुज है जो, ठीक है। कराने थे पचास, इक्यावन हो गए, लेकिन फिर भी आप लोगों को इसका आंसर कमेंट में बताना है। राजस्थान में पिछले 25 वर्षों में भूमि उपयोग के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसके क्षेत्रफल में सबसे अधिक वृद्धि हुई है? इसका आंसर आप लोगों को क्या करना है, कमेंट सेशन में जरूर बताना है, ठीक है लाड लो। और ये भी बताना है कि आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हुए हैं 50 में से। अगर आप लोगों को डेली क्लास लेनी है 7 पीएम पर तो मान लीजिए आपका सिलेक्शन श्योर है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, वादा है हमारा जो, ठीक है। तो थैंक यू. सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना, लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर देना।